चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्ने समार, और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुँचाएगा सारा समार, दस मिनिट में, बिग ब्लिस एप है खुशियो की correction है, आज हम देख रहे हैं कि soybean की कीमते हैं, उनमें correction आती भी नजर आई है, soybean हमने 7900 के levels पर close होते वे देखी थी, पिछले कारवारी सबता, soybean 7900 पर भी trade करती नजर आती लेकिन हम देख रहे हैं कि अब 7750 पर trade करती नजर आ रही है, आपको बता देखिए कि, U.S. soybean में उठापटक बने ही रहती है लेकिन मंडियों में किसानों को सोयवीन के उचे दाम मिल रहे हैं मंडियों में किसानों को सोयवीन के 7600, 7750 तक दाम मिलते नजर आ रहे हैं इसकी वज़ा से किसानों ने मंडियों में सोयवीन की जो आवके हैं वो थोड़ी बढ़ा दी हैं सोय किछले साल की अपर्एक, शार पिछले साल की मुकावले, इस बार की सोयबीन के दाम है वे अभी भी कम है, पिछले साल हमने इस सोयबीन को हेट्रिक लगातेवे देखा था, दस हजार के पार सोयबीन की कीमते जाती निज़र आई थी, लेकिन इस बार 7700 के करीब हैं इस समय. soybean की कीमतों में आगे जाके अभी और तेजी देखने को मिल सकती है चाहे वायदा बजारों या फिर हाजिर बजार दोनों ही बजारों में soybean की कीमतों में आगे तेजी जारी रह सकती है क्योंकि हमने देखा है कि South America में यानी ब्राजिल और अर्जेंटीना में भी सोयबीन का जो उतपादन है लगातार उसका जो अनुमान है कम किया जा रहा है विबिन एजेंसियों दुवारा जिसकी वज़ा से जो वैश्विक सोयबीन उतपादन है वो कम रह सकता है तो ऐसे में सोयवीन की जो कीमते हैं उनमें लगातार बढ़ातरी और देखने को मिल सकती है झाल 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 झाल